Hey guys, welcome back to new video. मेरा नाम है दीपक और स्वागत है आप सभी का DeepTech यूट्यूब चैनल में। गाइस, आपको इस चैनल पर काफ़ी इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो मिलेगी, तो अभी से DeepTech यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो गाइज I hope ये अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और साथ ही चैनल को SUBSCRIBE करके जो ये बेल आइकन आएगा इसको ऑल पे सेट कर लेना। अब चलते हैं गाइज वीडियो की तरफ। तो वीडियो हमारी होने वाली है आइडिया सिम के ऊपर। तो आइडिया सिम में बहुत बार ऐसा होता है कि हम जब नेट चलाते हैं या ऑन करते हैं यहाँ से ऊपर से, तो हमारा जो यहाँ पे क्लिक तो हो जाता है बट हमारा इंटरनेट एक्टिव नहीं होता। तो इस प्रॉब्लम को कैसे दूर किया जा सकता है, काफ़ी सिंपल ट्रिक है गाइज, आपका हंड्रेड परसेंट इंटरनेट चल जाएगा। बहुत बार ऐसा होता होगा कि डाटा आपने ऑन किया बट यहाँ पे शो नहीं हो रहा है या चल नहीं रहा है, चल भी रहा है तो काफ़ी मतलब अगर आपने अब डाटा ऑन किया वो पाँच मिनट बाद या दस मिनट बाद ऑन हो रहा है, तो गाइज़ ये सब प्रॉब्लम आपकी सोल्व हो जाएगी। आपको कुछ सिंपल सेटिंग करनी होगी। तो सबसे पहले सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको ये ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा SIM card and mobile data. तो गाइज़ मैं आपको एक बात बता दूं कि मेरे पास फ़िलहाल जियो का सिम है और मैं इसी में आपको बताऊंगा कि आपको अपने आइडिया के सिम में कैसे कैसे कौन से स्टेप फॉलो करने हैं। तो सबसे पहले आता है गाइज़ यहाँ पे आप मोबाइल डेटा देख सकते हो, क्योंकि मोस्टली लोग जो है डुअल सिम यूज करते हैं और ऐसे में होता क्या है, अगर आपका सिम फर्स्ट में इंटरनेट है और आपने सिम टू यहाँ पे क्लिक किया हुआ है तो ऐसे में आपका इंटरनेट नहीं चलेगा। आपका इंटरनेट तभी चलेगा अगर आपने सिम फर्स्ट में इंटरनेट डलवाया हुआ है और सिम फर्स्ट ही आपका यहाँ पे सिलेक्ट है तो आपका इंटरनेट चलेगा। अगर आपने उल्टा थोड़ा बहुत मिस्टेक की हुई है यहाँ पे तो गाइज इसको सोल्व कर लेना, इससे आपका इंटरनेट चल जाएगा। अगर नहीं चलता है तो गाइज और भी कुछ यहाँ पे सॉल्यूशन है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पे आपको जैसे ही आप अपने सिम में जाओगे तो सिम में आपको डेटा रोमिंग का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। इसको हमेशा आपको ऑन रखना है क्योंकि ये आपके जो एरिया होता है उससे गाइज ये कभी ऑन हो जाता है कभी ऑफ हो जाता है। तो ये ऑन ऑफ आपका इंटरनेट तभी होगा अगर आप इसको ऑफ रखते हो। अगर आपको अपना इंटरनेट हमेशा एक्टिव रखना है तो आपको इसको ऑन रखना होगा। तो डेटा रोमिंग जो है आपका हमेशा ऑन रहना चाहिए। और गाइज लास्ट हमारा एक ऑप्शन है क्या क्या नेटवर्क। ये आपका कोई भी सिम हो गाइज, ये खाली आइडिया के लिए नहीं, कोई भी सिम हो ये हमेशा आपका ऑटो पे होना चाहिए, क्योंकि जब भी नेटवर्क आपके एरिया में कम होगे तो आपका मोबाइल जो है ऑटो में ऑटोमेटिक दूसरा नेटवर्क सेलेक्ट कर लेगा, क्योंकि एक ही कंपनी के कई सारे नेटवर्क रन करते हैं। तो गाइज़ ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा और इसको हमेशा ऑटो पे रखना है। अगर इससे भी आपका इंटरनेट चल जाए तो ठीक है, अगर नहीं चलता है तो गाइज़ एक लास्ट ऑप्शन बचता है एक्सेस पॉइंट नेम का। तो एक्सेस पॉइंट नेम में आपको आना है। आपके पास जैसे कि आइडिया का सिम है तो आपको यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट एपीएन देखने के लिए मिलेगा, उसमें आपको छेड़खानी नहीं करनी है, प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और एक न्यू एपीएन बनाना है। तो न्यू एपीएन में गाइज आपको क्या लिखना है, आपको सबसे पहले लिखना है इंटरनेट internet space four G, ये आपको यहाँ पे लिखना है। और APN में गाइज आपको लिखना है सिंपली इंटरनेट, इंटरनेट लिख लीजिएगा। जो जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ आपको वही लिखनी है। आपका इंटरनेट जो है गाइज कभी भी नहीं भगेगा। इंटरनेट तो यूज़र नेम में आपको इंटरनेट लिखना है, पासवर्ड छोड़ दीजिएगा, सर्वर पे आएगा तो यहाँ पे आपको सिंपली गूगल का सर्वर दे देना है। तो यहाँ पे गाइज आपको गूगल का सर्वर देना है, तो ये दे दीजिएगा। <coughs> M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C, M N C, ये सब कुछ नो सेट रहेंगे। ऑथेंटिकेशन टाइप पे आएंगे तो यहाँ पे गाइज आपको क्लिक करना है लास्ट वाले पे पी ए पी और सी एच ई पे पे। इसके बाद APN टाइप आएगा तो APN टाइप में आपको लिखना है यहाँ पे default comma S U P L, तो आपको ये इसमें लिखना है। लिखने के बाद नेक्स्ट आता है APN प्रोटोकॉल। तो APN प्रोटोकॉल में गाइज आपको क्लिक करना है लास्ट वाले पे जिसमें लिखा हुआ है I P V four slash I P V six. यही काम गाइज आपको APN रोमिंग प्रोटोकॉल में भी करना है, तो यहाँ पे भी आपको क्लिक करना है I P V four slash I P V six पे। इसके बाद गाइज लास्ट आता है बेगार्ड, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एक APN सेटिंग के लिए। तो सबसे पहले ये आपको अनस्पेसिफाइड पे मिलेगा, उसको वहाँ से अनटिक कीजिएगा। अनटिक करने के बाद आपको एल टी सेलेक्ट करना है, बस ओनली एल टी ही सेलेक्ट करना है। इसके बाद बैक आना है, APN सेटिंग सेव करनी है, इसको एक्टिव करना है। एक्टिव करने के बाद आपको अपने डिवाइस को रिबूट करना है। ये जो मैं सेटिंग बता रहा हूँ गाइज, ये आइडिया के सिम पे रन होगी, ना कि अदर सिम पे। तो गाइज इस तरीके से आपका जो इंटरनेट है वो हंड्रेड परसेंट चल जाएगा। अब आपको ये वाली प्रॉब्लम होने वाली नहीं है कि आपने इंटरनेट ऑन किया और आपको यहाँ पे ऊपर इंटरनेट शो नहीं हो रहा है। ये वाली प्रॉब्लम अब आपकी ख़त्म हो जाएगी। I hope ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को SUBSCRIBE करना। मिलते हैं दोबारा एक नए वीडियो के साथ, तब तक सी you later, bye.